नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। अगर आप रोटी या, या चावल खाकर थक गए हैं, आपको खाने का मन नहीं है, तो आज बहुत ही सुपरहिट रेसिपी लेकर आई हूँ। नाश्ता बहुत ही ज़बरदस्त। इस नाश्ते को खाते ही आप कहेंगे कि फिर से यही नाश्ता हम बनाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए गेहूं का आटा एक कटोरी, और इसके साथ लेंगे दो चम्मच बड़ा सूजी, एक प्याज कटा हुआ, एक चम्मच अदरक कटा हुआ, एक चम्मच हरी मिर्च कटा हुआ, और एक कप हमने लिया है गाजर कद्दूकस किया हुआ, और यहाँ पर हमने लिया है धनिया पत्ता। अब हम लेंगे एक बर्तन, इसी में डाल देंगे गेहूं के आटा, और इसके साथ ही हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच सूजी और स्वाद अनुसार नमक, गाजर, धनिया और प्याज, अदरक, हरी मिर्च और एक बड़ा चम्मच दही। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। अगर आप मीठा नहीं खा सकते हैं तो आप इस तरह से नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। अगर आपको मीठा पसंद है तो आप इसमें नमक के साथ साथ एक चम्मच चीनी भी इसमें डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर उनके लिए मैं बना रही हूँ जिन्हें मीठा मना है। और ये नाश्ता आप बच्चों को भी बना कर दे सकते हैं टिफ़िन में, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, और बड़े भी इसे खा सकते हैं, कोई भी खा सकता है। गेहूं का आटा बना हुआ है, आप इसके जगह मैदा भी ले सकते हैं। तो देखिए इतना गाढ़ा हमने इसे घोल बना लिया है और इसको फेंट कर हम इसको रेस्ट पर रख देंगे आधे घंटे के लिए। आप ज़्यादा देर के लिए भी, आठ घंटे के लिए भी इसे रख सकते हैं। जब मन चाहे इसे आप गर्मा गर्म बनाकर खाइए या ठंडा होने के बाद भी खाइए। ये बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट रहता है, ये बहुत टाइट बिल्कुल नहीं होता है, गेहूं के आटा से है। तो यहाँ पर हमने लिया है नॉन स्टिक तवा और इस पर डाल देंगे सरसों का तेल, रिफाइन, घी, बटर, जो भी आपको पसंद है उसमें आप इसे बना सकते हैं। आपके घर में नॉर्मल तवा है तो उस पर भी आप इसे बना सकते हैं। तो जो भी आपके घर में है, जैसा भी तवा है उससे बना सकते हैं। तवा जब गर्म हो जाए तब इसमें हम एक करछी भर डालकर फैला लेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। आप इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिए, आपके सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। तो ये देखिए एक तरफ हो चुका है और इसको हम दूसरी तरफ भी पलट कर पका लेंगे। इसे पकाना बहुत ही आसान है, ये बिल्कुल टूटता फूटता नहीं है। ध्यान रखें कि जब एक तरफ हो जाए तभी इसे पलटें। तो ये देखिए हमने पलट दिया है और दूसरी तरफ से उलट पुलट करके हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। बहुत ही ये हेल्दी है और खाने में बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। आप भी अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए कि ये कैसा बनता है। तो ये देखिए आप इसे टिफ़िन भी ले जा सकते हैं, तो ये देखिए, इसे हमने उलट पुलट कर सेक लिया अच्छे से। वाह, थोड़ा सा तेल हम और डाल देंगे। यहाँ पर हमने रिफाइन डाल दिया है। और चलिए एक रिफाइन में भी बनाकर आपको दिखाते हैं। एक करछी पर डालकर फैला लेंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा पनीर रोल बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो इसको देखिए, एक करछी भर हमने डाला है और डालकर फैला लिया है। आपको जितना बड़ा बनाना है उतना ही अंदाज से आपको इसको डालना है। और इससे ना मोटा या ना पतला, इसे नॉर्मल हमें फैलाना है। हल्की से ये मोटा ही रहता है, तभी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप जो भी चीज़ इसमें खा सकते हैं वो डालें, अगर जो आपको पसंद नहीं है उसे आप हटा भी सकते हैं। तो ये देखिए, थोड़ा सा तेल हमने ऊपर से डाल दिया है और डालकर इसे अच्छे से उलट पुलट करके सेक लेंगे। तो ये देखिए, गर्मा गर्म सुपर हिट नाश्ता बनकर रेडी है गेहूं का आटा से, बिना चीनी का। बहुत ही ज़्यादा ये हेल्दी है और चटपटा भी, बिना सब्जी के इसे आप खा सकते हैं। ये आपको पसंद है तो कोई भी सब्जी के साथ खा सकते हैं। एकदम मुलायम और नरम है, बिना दांत के आप इसे खा सकते हैं, मेरा ये दावा है। दो उंगली से आप इसे तोड़ सकते हैं, एकदम मुलायम है। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने दही लिया है, घर का जमा हुआ दही। तो जिससे आपको पसंद है उसके साथ आप इसे परोसें और खाएं, एंजॉय करें। और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप भी अपने घर पर इस तरह से ज़रूर बनाएं। गर्मा गर्म गेहूं के आटा से बना नाश्ता एकदम चटपटा। तो चलिए आपको इसे मोड़ कर दिखाते हैं कि कितना सॉफ्ट, कितना मुलायम, कितना नरम है। आप देख सकते हैं कितना नरम है ये। तो ये देखिए, चलिए आपको दो उंगली से तोड़ कर दिखाते हैं कि ये कितना मुलायम है। एकदम ये टाइट नहीं है, चिमड़ भी नहीं है। आप देख सकते हैं एकदम सुपरहिट नाश्ता दही के साथ या सब्जी के साथ, जो भी आपको पसंद हो। तो अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।